नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का US Study 76 पर तो क्लास आप लोगों के चल दे थी हिस्ट्री के और हिस्ट्री में आप लोगों का चल दा था भारत में एरोपिय कंपनियों का आगमन किस तरीके से हुआ और किस तरीके से उन्होंने अपना यहां पर अधिकार किया, सासन किया, समराज यानि कि अपना समराज इस्तापित किया किस तरीके से और उसके बाद में यहां पर तो आधुनिक भारत में यही पढ़ रहे थे और आधुनिक भारत में आप लोगों की आज पांचमी क्लास है ठीक है और उसमें पढ़ रहे थे पुर्तगाली सबसे पहले आये थे जो पुर्तगाली आये थे और सबसे बाद में गई ही कौन थे पुर्तगाली ही गए थे सबसे बाद में तो पुर्तगाली के बारे में ही यहाँ पर पढ़ रहे थे तो पिछली क्लास जो एक क्लास हो चु अलफान्सो डियल उकरक जो कि पुर्टगालियों के द्वारा बहे जा हुआ दुटिया गबर्णर था पुर्टगालियों का और अब आंगे बात करते हैं इसके बारे में तो इसको पंद्रा सो नो से लेकर पंद्रा सो पंद्रा तक रहा था तो इसके सासनकाल में क्या क्या यही भारत में अलफांसो नामक आम लेकर आया जो कि महाराष्ट के रतनागेरी में ठीक है जो कि महाराष्ट के रतनागेरी में तो आज में महाराष्ट के रतनागेरी जो वो अलफांसो नामक आम के से प्रिसिद्ध भी है इसके बाद इसने क्या किया था 1510 में बीजापूर और 1511 में इसने मलक्का पर अधिकार किया था जो कि साउथ इस्ट इंडिया की मंडी हुआ करती थी और 1515 में इसने हारमुज बंदर गाहा पर अधिकार किया था जो कि फारस की खाड़ी में परता था ठीक है फारस की खाड़ी की जो ब्ली वाटर ऑप पॉलिसी थी ठीक है उसको इसने आते ही बंद करवा दिया था ठीक है जो की ब्ली वाटर ऑप पॉलिसी किसकी थी फ्रांसिस्को डी अल्मीडा की उसको इसने बंद करवा दिया था अब इसके बाद में आंगे बात करते हैं नया गवर्णर कहन आएग बास को डिगामा की, तो यह इतना हो गया और हाँ, अलफांसो डी अलवुकर्क जो था, इसने अपनी राजधानी कहाँ पर बनाई थी, इसने अपनी कैपिटल जो बनाई थी, वो बनाई थी, कोची, ठीक है इसने अपनी कैपिटल क्या बनाई थी, कोची बनाई थी 1509 में जब यह आया था तो यह पॉइंट और लिख ले ना 1509 में जब इसने आया था तो इसने 1509 में ही जो अपनी CAPITAL थी या Mukh केंदर जो बनाया था इसने वो कोचीन बनाया था 1509 में आते ही इसने CAPITAL जो थी वो कोचीन बना ली थी और 1515 में ही 1515 में ही गुवा में एक चर्च का निर्माड किया गया था 1515 में ही गुवा में एक चर्च का निर्माड भी किया गया था अब आगे बात कर लेते हैं इसके बाद में जो थर्ड गवर्नर आया था उसके बारे में नीनो डी कुनहा के बारे में थर्ड गवर्नर जो आया था यहां पर लेख लेते हैं थर्ड गवर्नर जो आया था यहां यहें पर यहां पर लेख लेते हैं थर्ड गवर्नर नीनो डी कुनहा के बारे में जो 1529 से लेकर 1539 तख रहा था थर्ड गवरनर नीनो डीकुनह जो 1529 से लेकर 1538 तक रहा था इस ने आते ही क्या क्या था एक साल के बाद में 1530 में इसने अपनी राजदानी 1530 में इसने अपनी राजदानी कहां सिफ्ट कर ली थी ठीक है इसने अपनी राजधानी कोचीन से गुवा सिप्ट कर ली थी कोचीन से इसने गुवा कर ली थी अपनी राजधानी ठीक है इसने 1530 में कोचीन से गुवा कर ली थी क्या राजधानी जो अपनी थी वो कोचीन से गुवा कर ली थी उसके बाद में इसने क्या किया था तो उसके बाद में 1534 में इसने क्या किया नीनोडी गुना ने 1534 में इसने बेसिन पर अधिकार किया और 1535 में इसने दीव परवी अधिकार कर लिया 1534 में इसने बैसिन पर अधिकार किया और 1535 में इसने दीप पर भी अधिकार कर लिया, ठीक है, दीप पर भी इसने अधिकार कर लिया, उसके बाद में इसके द्वारा एक प्रथा इस्टार्ट की गई थी, ठीक है, इसके द्वारा एक कार्टेज प्रथा इस्टार्ट की गई कार्टेज अर्मेडा काफिला वेबस्ता इनके दोरा जो प्रता इस्टार्ट कीगी थी वो थी कार्टेज, अर्मेडा, काफिला, वेबस्ता ये प्रता क्या थी? कार्टेज, अर्मेडा, काफिला, वेबस्ता इसके बारे में जानते हैं तो इसका मतलब यह था आप लोग जानते हैं कि पूरे के पूरे अरब सागर पर पूरे के पूरे अरब सागर पर पूरत गालियों का अधिकार था और जिस किसी को भी अगर अरब सागर से बैपार करना होता था तो उसको ये कार्टेज अर मेड़ा काफिला वेबस्ता थी इसके तहट उसको क्या था इसमें कि लाइसेंस लेना पूरता था पुर्तगालियों से या अनुमती पत्र लेना पड़ता था या परमिट लेना पड़ता था किससे पुर्तगालियों से जिससे क्या होता था कि वो अरब सागर में अपने जहाजों को ले जा सकता था और Asia के साथ ब्यापार कर सकता था इससे क्या होता था कि जो पूर्तगालियों के लुटे रहे थे यानि कि जो पूर्तगाली थे वो क्या करते थे उन जहाजों को अगर परमिट दिखा देते थे उन्हों को तो बो लोग क्या करते थे बो लोग जहाजों को नहीं लूटते थे तो यही थी कार्टेज अर्मेडा ठीक है काफिला विबस्ता कार्टेज अर्मेडा और काफिला विबस्ता इसमें मुगल जो थी मुगल समराज जो थे उनको भी ये पर्मिट लेना पड़ता था किसे पुर्तगालियों से जो मुगल थे, ठीक है मुगल समराज के जो बादसा थे उस टाइम पर उनको भी ये कार्टेज और मेरा काफला विवस्ता के तहट पर्मिट लेना पड़ता था, ठीक है जिससे कि वो बैपार कर सके, तो पूरे के पूरे अरब सागर पर जब पूर्तगालियों का अधिकार था तो उन्होंने इस तरीके से अधिकार कर रखा था कि बिना पर्मिट के कोई बैपार भी नहीं कर सकता था यानि कि आप ये कह सकते हैं कि अरब सागर पर पूरे के पूरे एक अधिकार था किसका पूरत गालियों का पूरे के पूरे अरब सागर पर एक अधिकार था किसका पूरत गालियों का तो इसके लिए बहाँ पर यह इन्होंने वेवस्ता लगाई थी अपनी कार्टेज अर्मेडा क्या होता था कार्टेज अर्मेडा का मतलब भी होता था अनुमति पत्र कार्टेज अर्मेडा इसका पूरे का पूरे मतलब होता था इसका मतलब होता था परमिट या परमिशन लेना या अनुमति पत्र ठीक है काफिला वेवस्ता यह होता था कि अगर किसी का जहाज जो है वो जाएगा अरब सागर से अगर किसी व्यापारी का जहाज गुजरेगा तो उसको काफिला वेवस्ता के तहट काफिला वेवस्ता के तहट उसको जहाजों के साथ पुर्त गालियों के अन्य जहाज उसको सुरच्छा देंगे पुर्त गालियों के जहाज होंगे वो उसको सुरच्छा देंगे और जहां तक वो जाएगा उसको सुरच्छित पहुचाएंगे यानि कि लुटेरों से बचाएंगे कोई लुटेना तो यह थी काफिला वेबस्ता यानि काफिले के साथ उसको सुरच्छा दी जाती थी उसके साथ काफिला चलता था तो यह थी काफिला वेबस्ता का मतलब था अनुमति पत्र लेना और काफिला वेबस्ता का मतलब यानि कि उसको प्रोटेक्शन देना सुरच्छा देना जो भी जहाज बैपार करेगा या बैपारी का जो भी जहाज होगा तो उसको ये कारटेज वेबस्ता थी तो अब बात कर लेते हैं पुर्दगालियों के बारत में योगदान के बारे में पुर्दगालियों के बारत में क्या क्या योगदान दिया यह नही चीज़ ně लेकर आए भारत में उसके बारे में बात कर लेते हैं तो ये Central America से क्या क्या लेकर आए थे मौंगफली मौंगफली तंबाकू मौंग फली तंबाकू आलू अमरूद पपीता तो पुर्टगालियों के देन में यह जो सेंट्रल अमरीका से लेकर आये थे वो क्या क्या चीज़े लेकर आये थे मौंग फली तंबाकू, आलू, अमरूद और पपीता ये Central America से इतनी चीज़ें ये लेकर आये थे यहां पर ठीक है ये इतनी चीज़ें यहां से लेकर आये थे और Second Point क्या है? ये SIP Building Technic लेकर आये थे SIP Building Technic लेकर आये थे यानि कि जहाजों का निर्मार जहाजों का निर्मार और Third Point क्या हो जाएगा यहां पर इनका Japan और भारत के बीच में बैपार्क Japan और भारत के बीच बैपार्क की शुरुगात जापान और भारत के बीच बैपार की शुरुगात और भारत में प्रिंटिंग प्रेस की शुरुगात प्रिंटिंग प्रेस की शुरुगाती किसके द्वारा कीगी थी बारत में प्रिंटिंग प्रेस की शुरुगाती की गई थी इसके द्वारा पुर्तगालियों के द्वारा गोवा में ये गोवा में की गई थी और उसके बाद में ये गोवा में लगाई गी थी जो और दीप को गोवा और दमन्दीप को पुर्तगालियों से छुड़वा कर 1961 में गोवा और दमन्दीप को पूर्थ गालियों से छुड़बा कर क्या कर दिया जाता है केनत सासित प्रदेश गुसित कर दिया जाता है उसके बाद में जब 56 संबिदान संसोदन होता है 1987 में तो उसमें क्या होता है अगले टॉपिक के साथ तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद